सबी को मेरा नमस्कार, मेरा नाम जोती कुमारी है और मैं एक अक्षा नावी की छात्रा हूँ स्री जैतनिया सिबल स्पैस राजमाटरी से और मैं आज हिंदी भाषा के बारे में कुछ शिब्द शेय करना चाहती हूँ मातर भाषा हिंदी पर सुन्दर पंक्तिया ये है हिंदी को वनवास दे अंग्रेजी को राज हमने सत्तर साल में कैसा गड़ा समाज हिंदी हिंदुस्तान में हुई सेवी का आज पट रानी बनकर यहां इंग्लिश करती राज हिंदी में है चेतना, हिंदी में है प्राण, हिंदी में है देश का स्वाभिमान और सम्मान हिंदी सूर कबीर है, हिंदी है रस्खान, आओ सब मिलकर करें हिंदी का उत्थान हिंदी हिंदो हिंदुस्तान, कहते हैं सब सीनातान पल भर के लिए जरा सोचे इंसान, रख पाते हैं हम इसका कितना ध्यान सिर्फ 14 सितंबर को ही करते हैं अपनी राश्टर भाषा का सम्मान हर पल हर दिन करते हैं हम हिंदी बोलने वालों का आपमान 14 सितंबर को ही क्यों याद आता है बस हिंदी बचाओ अभियाद क्यों भूल जाते हैं हम हिंदी को अपमानित करते हैं खुद हिंदुस्तानी इंसान क्यों बस 14 सितंबर को ही हिंदी में भाषन देते हैं हमारे नेता महान क्यों बाद में समस्ते हैं अपना हिंदी बोलने में अपमार क्यों समस्ते हैं जब सब अंग्रेजी बोलने में खुद को महार भूल गए हम क्यों इसे अंग्रेजी ने बनाया था हमें वर्षों पहले गुलाण आज उन्ही की भाषा को क्यों करते हैं हम शत्षत प्रणाम अरे वो खोए हुए भारती इंसान अब दो जगाओ अपना सोया हुआ स्वाबिमान उठे खड़े हो करे मिलकर प्रयास हम दिलाए अपने मात्र भाषा को हम अंतराश्य पहचान ताकि कहें फिर से हम हिंदी हिंदू हिंदूस्तान कहते हैं सब सीनातान जनजन की भाषा है हिंदी भारत की आशा है हिंदी जिसने पूरे देश को जोड़े रखा है वो मजबूत धागा है हिंदी हिंदुस्तान के गौरों गाथा है हिंदी, एकता की अनुपम परंपरा है हिंदी, जिसके बिना हिंद थम जाए एसी जीवन रेखा है हिंदी, जिसने काल को जीत लिया है एसी काल जयी भाषा है हिंदी, सरल शत्तों में कहा जाए तो जीवन की परिभाषा है हिंदी, धन्यव बाइ